हेलो फ्रेंड्स, Bijali ki Dukan YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं havells कंपनी का एक monoblock pump, मॉडल का नाम है D1। तो कंपनी ने कुछ दिन पहले ही जो D1 model है इसकी Packing को चेंज कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसकी Packing दिखाने वाले हैं, इसके बॉक्स के ऊपर क्या कुछ लिखा सब कुछ बताने वाले हैं, साथ में इस मोटर के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। जो आपके सामने बॉक्स रखा हुआ है ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर monoblock pump है। बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है havells कंपनी का नाम, नीचे आप देखें लिखा है सेल्फ प्राइमिंग monoblock pump. उससे नीचे की तरफ आप चलेंगे, यहाँ पर लिखा है एनर्जी इफेक्टिव मोटर है, high suction power and high discharge है, फिटेड विथ ब्रास इम्पेलर है, विथ थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन है, class of insulation for longer life motor, I P fifty five protection for outdoor, rust proof, stainless steel shaft, दो साल इसकी वारंटी रहती है। नीचे आप देखें वहाँ पर लिखा था होम सर्विस। अब इसके बॉक्स के दूसरी साइड हम देखते हैं, यहाँ पर भी कुछ एक पॉइंट और लिखे हुए हैं, जैसे आइटम नेम है सेल्फ प्राइमिंग monoblock pump है, आइटम कोड लिखा हुआ है इसके ऊपर, मॉडल है high flow D one, zero point seven five kilowatt की है, एक एच पी की मोटर है। एम आर पी इसका बारह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये दिया गया है। इसे नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर कंपनी का एड्रेस वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है। दो टोल फ्री नंबर भी दिए हुए हैं, अठारह सौ ग्यारह जीरो तीन सौ तीन, अठारह सौ एक सौ तीन तेरह तेरह। अब हम बॉक्स के दूसरी साइड देखते हैं, वहाँ पर भी इस मोटर के बारे में कुछ एक पॉइंट और लिखे हुए हैं। तो बॉक्स के दूसरी साइड हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे किलोवाट एचपी लिखा हुआ सबसे पहले, वोल्टेज 220 वोल्ट 50 एजेड सिंगल फेस की मोटर है, मैक्सिमम हेड इसका 48 मीटर दिया हुआ है, मैक्सिमम सक्शन इसका 8 मीटर, ड्यूटी एस वन है। इनलेट आउटलेट पाइप एक इंच का इसके अंदर लगाया जाता है, मैक्सिमम फ्लो बयालीस सौ लीटर प्रति आवर्स दिया गया है। ऊपर एक छोटा सा कूपन है, यह दुकानदार के लिए होता है, दुकानदार ही इस कूपन को यूज कर सकते हैं, जो कुछ मिलेगा तो दुकानदार को ही मिलता है, कस्टमर को इस कूपन का कुछ भी बेनिफिट नहीं होता है। यह Packing थी, हमने आपको दिखा दी है। इसके ऊपर दो रस्सी लगी हुई हैं, तो सबसे पहले जो इस रस्सी है इन दोनों रस्सियों को भी हम हटा देते हैं। जो दोनों रस्सी उसको हमने हटा दिया है, ऊपर जो टेप लगी हुई थी उसको भी हमने हटा दिया है। अब इसके बॉक्स को हम खोल कर आपको दिखा देते हैं। ऊपर से जो गत्ता उसको हमने हटाया, अंदर भी आप देखेंगे कि अलग से गत्ता लगाया हुआ है और मोटर को इसके बीच के अंदर फिट की गई है। मोटर बॉक्स के अंदर पॉलिथीन के अंदर पैक है। अब इस मोटर को हम पॉलिथीन से और बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। यह हमने बाहर निकाल लिया मोटर। लुक वाइज आप देख सकते हैं पूरी हेवी मोटर आपको दिखाई दे रही होगी। लुक इसका इस तरह का रहता है। इसके साथ में एक गारंटी कार्ड आता है, आप देख सकते हैं ये इसका गारंटी कार्ड है। इसके बीच के अंदर आप देखेंगे अलग से एक छोटा सा कार्ड लगा होता है, उसके ऊपर गारंटी होती है वह लिखी जाती है, जो डेट होती है वह लिखी जाती है। तो लुक वाइज आप देख सकते हैं ऊपर दो सेल जो कैपेसिटर है वह इसके ऊपर लगाए हुए हैं। एक इसका जो छोटा सा बॉक्स उसके अंदर से वायर निकली हुई है, आप देख सकते हैं एक वायर है छोटी सी इसके साथ में अटैच की हुई है। आगे से फ्रंट से इसका लुक देखेंगे, havells कंपनी का नाम सामने लिखा हुआ है। यहाँ पर एक बड़ा इम्पेलर लगा हुआ है ब्रास का।
ऊपर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर दो निशान है, एक इस साइड और एक इस साइड। एक साइड से पानी इन होता है, देख सकते हैं निशान है, दूसरी साइड से पानी आउट होता है। एक इंच का पाइप इसके अंदर लगाया जाता है। प्लास्टिक की एक कैप है, उसको हमने हटा दिया। ऊपर आप देखेंगे जहाँ से पानी इन होगा वहाँ पर जाली लगी हुई है ताकि जो कचरा होता है वह फूस होता है वह इस मोटर के अंदर ना जाए और मोटर जल्दी से कभी भी ख़राब ना हो। साइड से आप देखेंगे यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक स्टिकर और लगा हुआ है। इस स्टिकर के ऊपर इस मोटर के बारे में कंप्लीट जानकारी भी दी हुई है, वह मैं आपको एक बार पढ़कर बता देता हूँ। जैसे कि मॉडल है डी वन है, साइज लिखा हुआ है पाइप का, हेड छः से इकतालीस मीटर दिया हुआ है, डिस्चार्ज चार हज़ार लीटर से आठ सौ लीटर प्रति आवर्स दिया गया है, सक्शन हेड आठ मीटर है। दो कैपेसिटर इसके अंदर लगे हुए हैं, रनिंग का और स्टार्टर का। आप देख सकते हैं किलोवाट एचपी इसके ऊपर भी लिखा हुआ है। करंट छः पॉइंट दो एम्पेयर है, स्पीड आरपीएम है चौदह सौ पच्चीस इसके ऊपर स्पेशल लिखा भी हुआ है। और आप देखेंगे सिंगल फेस ऐसे दो सौ बीस वोल्ट पचास एजड ड्यूटी एस वन है। ये सब कुछ डिटेल जो बॉक्स के ऊपर थी इस तरह से इसके ऊपर भी कुछ एक डिटेल लिखी हुई है। पीछे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर लोहे की कैप लगी हुई है। इसके अंदर आप देखेंगे प्लास्टिक के जो ब्लेड लगे हुए हैं, जो कि बाहर की ठंडी हवा होती है वह खींचकर आगे जो मोटर होती है उसकी तरफ फेंकते हैं ताकि मोटर जल्दी से कभी भी गर्म ना हो। पहली बार जब आप इस मोटर को यूज़ करें तो यहाँ पर एक स्टिकर लगा हुआ है, उसके ऊपर इसके बारे में डिटेल दी हो कि जब आप पहली बार यूज़ करें तो इस तरह से इसको यूज़ करें। और जब भी मोटर में कोई दिक्कत आती है तो भी आप टोल फ्री नंबर पर कंप्लेंट कराने से पहले भी एक बार स्टिकर को ज़रूर पढ़ लें। जब इस मोटर को कहीं पर इंस्टॉल करना हो तो नीचे आप देख सकते हैं दो सुराख दिए हुए हैं। दूसरी साइड भी आप देखेंगे यहाँ पर भी दो सुराख दिए हुए हैं। एंगल के अंदर फिट करना हो, प्लाई बोर्ड के अंदर फिट करनी हो इस मोटर को तो आप आसानी से कर सकते हैं। लुक वाइज दोस्तों मैंने यह मोटर आपको दिखा दी है, आपने सब कुछ देख लिया। बहुत ही बढ़िया प्यारी मोटर है, हेवी वेट की मोटर है। अब हम बात करते हैं इस मोटर के पानी खींचने की क्षमता के बारे में। इस मोटर के द्वारा हम कितना नीचे गहराई से पानी खींच सकते हैं ज़मीन का और कितना पीछे सप्लाई से पानी खींच सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नीचे ज़मीन के पानी की। नीचे ज़मीन का जब भी हमें पानी खींचना हो तो इस मोटर के द्वारा जब भी पानी खींचे तो वह पानी साफ होना चाहिए। लगभग 22 फुट नीचे गहराई से पानी इस मोटर के द्वारा खींच सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस मोटर के द्वारा सप्लाई का पानी कितनी दूरी से खींच सकते हैं। यह मोटर सप्लाई का पानी लगभग 1100 फुट या फिर 1000 फुट दूरी से पानी आसानी से खींच सकती है। यदि मान लो यह मोटर हमने जहाँ पर भी लगाई है और आपका जो सप्लाई का पाइप है वह 1000 फुट दूरी पे है तो हम इस मोटर के द्वारा पानी आसानी से खींच सकते हैं। सप्लाई वाला पाइप है वह गहराई में नहीं होना चाहिए, दूरी पे होना चाहिए, लंबाई में होना चाहिए। यदि आपका सप्लाई का पाइप नीचे हो, हज़ार फुट नीचे हो, तो यह मोटर पानी नहीं चकेगी, ये सिर्फ लंबाई में जो पाइप होगा उसी का पानी खींचेगी।
अब हम बात करते हैं इस मोटर के कि कितनी ऊंचाई के ऊपर यह मोटर कितने लीटर पानी एक घंटे के अंदर पहुंचा सकती है। तो जो आप देख सकते हैं डी वन जहाँ पर नाम दिखाई दे रहा है मॉडल के, वहाँ पर देखेंगे आप डी वन लिखा हुआ है, पावर लिखा हुआ है, kilowatt H P zero point seven five kilowatt है, एक एच पी की मोटर है। पाइप साइज इसका दिया हुआ है पच्चीस गुना पच्चीस एम एम। उससे आगे हम आएंगे, यहाँ पर लिखा टोटल हेड इन मीटर और नीचे लिखा हुआ डिस्चार्ज इन लीटर प्रति आवर्स है। छः मीटर ऊंचाई के ऊपर बयालीस सौ लीटर पानी हम इस मोटर के द्वारा पहुंचा सकते हैं। जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे नौ मीटर ऊंचाई के ऊपर उनतालीस सौ पचास लीटर पानी पहुंचा सकते हैं। इसी तरह से बारह मीटर ऊंचाई के ऊपर सैंतीस सौ पचास लीटर पानी, पंद्रह मीटर ऊंचाई के ऊपर चौंतीस सौ पचास लीटर पानी, अठारह मीटर ऊंचाई के ऊपर बत्तीस सौ पचास लीटर पानी, इक्कीस मीटर ऊंचाई के ऊपर तीन हज़ार लीटर पानी और चौबीस मीटर ऊंचाई के ऊपर अट्ठाईस सौ अस्सी लीटर पानी, सत्ताईस मीटर ऊंचाई के ऊपर पच्चीस सौ बीस लीटर पानी है, तीस मीटर ऊंचाई पर बाईस सौ पचास है, तैंतीस के ऊपर दो हज़ार बीस है, छत्तीस के ऊपर अठारह सौ पचास है, उनतालीस के ऊपर सोलह सौ चालीस है, बयालीस मीटर ऊंचाई के ऊपर चौदह सौ पचास है, पैंतालीस मीटर ऊंचाई के ऊपर बारह सौ लीटर है। सबसे लास्ट में है अड़तालीस मीटर, अड़तालीस मीटर ऊंचाई के ऊपर नौ सौ लीटर पानी एक घंटे के अंदर यह इस मोटर के द्वारा पहुंचा सकते हैं। ये थी इसकी पानी की कैपेसिटी की हम ऊंचाई के ऊपर कितने डिस्टेंस के ऊपर कितने लीटर पानी एक घंटे के अंदर पहुंचा सकते हैं। आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपको जहां पर ऊपर पानी पहुंचाना है तो आपकी जो ऊंचाई है वह कितनी है और आप एक घंटे के अंदर कितना पानी इस मोटर के द्वारा पहुंचा सकते हैं। इस मोटर में आपने देखा होगा कि इस मोटर के जो आरपीएम है कम है, जो कि और मोटर होती है उससे। आरपीएम कम का मतलब होता है कि इसके जो पानी खींचने की क्षमता होती है वह पीछे से ज़्यादा होती है। यदि मान लो पीछे सप्लाई का पानी रुक रुक कर आ रहा हो या स्लो स्पीड में आ रहा हो, तो यदि हम इस मोटर को वहाँ पर लगाएंगे तो यह मोटर बीच में पानी को रुकने नहीं देगी, लगातार पानी हमें देती रहेगी। अब हम बात करते हैं इस मोटर के रेट के बारे में। मार्केट में इस मोटर का जो रेट है अप्रोक्स ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है। हो सकता है दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये कम हो या फिर ज़्यादा हो। लगभग जो रेट है इसका ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास ही है। Havells की D1 monoblock pump है या फिर कोई और मोनोब्लॉक पंप है, उन सभी के अंदर कुछ एक फीचर्स सेम होते हैं जो आपको सामने डिस्प्ले पे दिखाई दे रहे हैं। ये सभी फीचर्स दिए गए हैं जो कि डी वन मोटर के ऊपर भी लागू होते हैं। तो इसमें आप सब कुछ देख सकते हैं कि कितने वोल्ट बिजली के ऊपर ये चलती है और आईपी प्रोटेक्शन है या नहीं है, कौन सी क्लास का इसके अंदर जो पेपर यूज किए जाते हैं, सब कुछ डिटेल इसके ऊपर है, तो आप यह पढ़ भी सकते हैं।